Kids, now, take out your swear-parity book. अब आप अपनी swear-parity book निकालिए. अब हम क्या करेंगे, kids? Now we will read swear. अब हम swear-read करेंगे. जो आपने पहले से अच्छे से learn क्यों है, ना? एक बार हम swear को फिर से उनका अभ्यास करते हैं. कौन सा swear रही है कि थे? अब अनार, अननास, अच्छकर, अम्रूद. असवर के बाद कौन सा swear रहाता है? आ-ाम. कौन सा swear रही है? आ-ाम. आ-ाम. आ-ालू, आ-ाद्मी, आ-ााँग. यह कौन सा सुरह है कि इट्स? आ के बाद कौन सा सुरह रहाता है? पेले हमारा कौन सा सुरह रहता है? अ. अ के बाद आ. और आ के बाद इ. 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 इमली. इ. इमली. इ. इ. स्त्री. इ. इ. इमार. इमारत इलाइची, इमली, इस्त्री, इमारत, इलाइची, अब हमारा कौन से सोर आएगा? E, कौन से सोर आएगे? E, kids आपने अभी देखा जो हमने आपने E इलाइची सुवर किया तो, वह मैं आपने E बहुत जल्दी बोला, आपको भी बहुत जल्दी बोलना है, कैसे? इमली और इएक इसको आपको थोड़ा सा खीचना है थोड़ा सा लॉंग करके बोलना है इएक ओके इएक इश्वर इदगा इएद इएक इश्वर इदगा इएद अब हमारे कौन सास हो रही है कौन सास रही है उपहार, उलु, उपहार, उडन खाटोला उपान केश्वर अभी हमने कौन से सुर रही के जो आपको OF अच्छे से लर्ण है और कौन करिक सान और है ओके, आज हम कौन सा नया स्वर लर्न करेंगे, आज हम ये नया स्वर लर्न करेंगे आपको पता है, स्वर बच्चों कौन सा स्वर है ये? यो vallahi, जो हमने अब पीछे रीट किया था, यह आप बहुत जल्दी बोलेंगे, ओ, ओ, उपहार अब आपको कौन सा सुबर है इसको आपको खीच कर बोलना है जैसे मैं बोल रहे हैं उउन उपर आप उपर स्टेर्स पे जढ़ते हो आपको उसको खीच कर बोलना है उउपर उउउँ उउन उउद्विलाव उउपर Kids, now you also read स्वर from अ to उ आपको अ से उ तक स्वर रीट करने है and make your video or audio send it to me